हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel digital Sahayata पर। दोस्तों, आज का ये वीडियो PM Awas Yojana के अंतर्गत awasplus के बारे में होगा, जिसमें मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल बताऊंगा कि आखिरकार awasplus है क्या और awasplus के अंतर्गत जो है कौन-कौन से लाभुक आ सकते हैं और जिनका नाम awasplus के सूची में है तो उन लोगों को जो है Pradhanmantri Awas Yojana के तहत जो है कब तक आवास मिलेगा और इसकी जो प्रक्रियाएं होती है वो किस प्रकार से है कि जिन लोगों का नाम awasplus में है उन लोगों का नाम एस ई सी सी डाटा में है या फिर नहीं। तो सारी जानकारी मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में बताऊंगा। और जो आप लोगों में जो ये असमंजस की स्थिति पैदा हुई है कि awasplus आखिरकार है क्या, ये पूरा क्लियर करूंगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को यह दिखा देता हूं कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के वेबसाइट पर भी यहां पर awasplus की एक जो ऑप्शन है वो आपको दिखाई देगी। जैसे हम लोग जो है डाटा एंट्री के ऑप्शन पर आते हैं तो यहां पर आपको तीन प्रकार के डाटा एंट्री का ऑप्शन जो है वो दिखाई देता है। सबसे पहले जो है M I S data entry का, दूसरे नंबर पर आपको F T O data entry का दिखाई देगा और थर्ड, जो नम, थर्ड ऑप्शन है उसमें आपको data entry for awasplus है। इसमें क्या-क्या जो ऑप्शन है उसके अंदर मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर for Awas Plus registration, Aadhaar updation and upload of consent form. यहाँ पर आपको awasplus के अंतर्गत जितनी भी सारी डिटेल्स आते हैं वो सभी यहाँ पर जो है आपको फिलअप करने का ऑप्शन दिखाई देता है। तो चलिए अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि awasplus होता क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूं कि इससे पहले 2021-22 से पहले प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत जितने भी आवास बने थे वो सभी S E C C data यानी कि S E C C सर्वे 2011 के अनुसार बने थे, जिसमें आर्थिक जनगणना के अनुसार उस टाइम जो है ऐसे लाभार्थियों को चयनित किया गया था। उस समय जिन लाभार्थियों का जो स्थिति था वो बीपीएल के अंदर था, यानी कि बीपीएल के अंदर उस समय जिन लाभार्थियों की स्थिति थी उन्हीं लोगों को जो है उस सूची में रखा गया था। तो उसी के आधार पर जो है S E C C list बना था, जिसे प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के वेबसाइट पर ऐड किया गया था। उस लिस्ट में जितने भी लोगों का नाम था सभी लोगों का जो आवास है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत बन चुका था। लेकिन इसके बाद भी जब सर्वे किया गया बाद में तो पता चला कि ऐसे बहुत सारे लाभुक हैं जिन्हें अभी भी प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का लाभ मिलना चाहिए और वो जो है एक योग्य लाभुक हैं। तो उसके आधार पर जो है बाद में एक सूची जो है पंचायत स्तर, स्तर पर जो है तैयारी की, तैयार की गई, जिसे awasplus सूची कहा गया। तो ये सर्वे हुआ था, आप लोगों को पता होगा कि एक सर्वे किया गया था जिसमें आपके परिवार की आर्थिक स्थिति का पता लगाया गया था और उसी के आधार पर जो ये awasplus की सूची है वो निर्धारित कर ली गई थी। ये आम सभा के अंतर्गत जो है पंचायत में।
ये सूची का जो है निर्धारण किया गया था, जिसके बाद जब ये एसीसीसी डाटा से जितने लाभार्थी थे सभी लोगों का आवास बन गया, उसके बाद अब awasplus की सूची से जो है प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत घर बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं कि आपका नाम awasplus की सूची में है या फिर नहीं, तो ये सूची सबसे पहले आपको जो है ब्लॉक में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आपको चेक कर लेना है कि आपका नाम इस सूची में है या फिर नहीं। अगर है तो दोस्तों आपको भी प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत घर जल्द से जल्द जो है मिल जाएगा, और अगर नहीं है तो अभी वेट करना होगा आपको। जब ये प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का पोर्टल ओपन होता है तो रजिस्ट्रेशन के क्रम में आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन awasplus के रूप में करा लेना है, तब जो है फिर से जब डिस्ट्रिक्ट से कोटा आएगा तो आपका भी आवास बन जाएगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो जो पूरा डिटेल था awasplus सूची के लिए। तो दोस्तों अगर आप लोगों को पूरी जानकारी मिल चुकी है कि awasplus क्या है और इसके अंतर्गत किन लाभों का नाम जोड़ा गया है, तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस चैनल पर इसी प्रकार के प्रधानमंत्री आवास योजना और सरकारी योजनाओं से संबंधित वीडियोस आते रहते हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।